तो पिछले ट्यूटोरियल में गाइज हमने सीखा था कि कैसे आप इटरेटर और जनरेटर पे काम कर सकते हैं और कैसे आप मैप और फिल्टर के साथ काम कर सकते हैं। तो गाइज आज मैं आपको ना एक एक्सरसाइज देने वाला हूँ। उस एक्सरसाइज में आपको क्या करना है, आपको एक गेम बनाना है। क्या बनाना है आपको? एक गेम बनाना है। तो गाइज अभी तो मैं आपको छोटा गेम देने वाला हूँ, लेकिन आप जैसे अपनी जो python की ट्यूटोरियल की सी कोर्स है जो अपना ही है, कि जैसे ही गाइज पूरा होगा ना तो मैं आपको गाइज एक दो अच्छे अच्छे गेम बनाकर भी दिखाऊंगा, स्पेशली ट्यूटोरियल्स दूंगा कि कैसे आप python के अंदर गेम डेवलपमेंट के अंदर जा सकते हैं python के थ्रू। और वैसे ज़्यादातर सी प्लस प्लस से जो गेम डेवलपमेंट है वो ज़्यादा अच्छी सी प्लस प्लस से होती है, लेकिन आप python के थ्रू भी गेम बना सकते हैं, ठीक है। तो इसकी सीरीज़ गाइस आने वाली हैं आफ्टर दिस python कोर्स। तो गाइस अभी हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना नया एक्सरसाइज, और गाइस जो जो ये एक्सरसाइज कंप्लीट करेगा उस उसको अपना सोर्स कोड, मतलब कि जो आपका कोड है वो अपने कमेंट में डालना होगा। सबसे पहले एक्सरसाइज क्या है? एक्सरसाइज गाइज है गेम बनाना। आपको कौन सा गेम बनाना है? वो गेम है गाइज Stone Paper Scissor. खेला सबने होगा ये बचपन में, बड़े होकर भी खेला हो क्या पता, किसी का कुछ नहीं पता, ठीक है। तो गाइज Stone Paper Scissor आपको खेलना आता है या नहीं आता है मेरे को नहीं पता, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि गेम के अंदर क्या है और आप कैसे इसको बना सकते हो, मैं आपको तरीका ही बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं एक फाइल बना लेता हूँ एक्सरसाइज टू के नाम से, exercise two dot P Y, ठीक है, exercise two dot P Y. तो गाइज हमको क्या करना है यहाँ पर, अ, मैंने आपको बताया कि हमको गेम बनाना है। क्या बनाना है? गेम, ठीक है। तो make stone paper paper and scissor, S C I S S O R, ठीक है। तो गाइज Stone Paper Scissor, तो स्टोन क्या करता है गाइज, अ, जैसे आप बचपन में अगर आपने खेला हो तो आपको समझ आ जाएगा, लेकिन अगर नहीं खेला तो मैं आपको बता देता हूँ कि क्या करना है कि एक इनमें से कोई एक जो है ना कंप्यूटर रेंडमली की चूज़ करेगा कि कंप्यूटर ने अगर स्टोन चूज़ करा तो प्रिंट नहीं कराना वो, ठीक है, वो अंदर ही रखना है। फिर आप बोलोगे, आप एक आप चूज़ करोगे, ठीक है। अगर आपने स्टोन चूज़ करा और कंप्यूटर ने पेपर चूज़ करा तो पेपर स्टोन से जीत जाएगा, ठीक है, पेपर जो है स्टोन से जीत जाएगा कि पेपर जो है ना स्टोन को रोक लेगा, ठीक है। और अगर आपने पेपर चूज़ करा और कंप्यूटर ने करा सीजर, तो जो सीजर है वो पेपर को काट देगी, कच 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 काट देगी, ठीक है, तो कंप्यूटर फिर जीत जाएगा, ठीक है। तो अगर और अगर आपने स्टोन चूज़ करा और कंप्यूटर ने चूज़ करा सीजर, तो आप जीतोगे, जो स्टोन है वो सीजर को तोड़ देगा, ठीक है। तो ये गेम है गाइज, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सबसे पहले ये तीनों एक मतलब कि कंप्यूटर को बताना है कि भाई इनमें से चूज़ करना, मतलब एक प्रोग्राम बनाना है कि जिनमें जिनके अंदर कंप्यूटर जो है इनमें से कुछ चूज़ करे, ठीक है। तो वो चूज़ करेगा Stone Paper Scissor में से रैंडमली कुछ भी चूज़ करेगा, ठीक है। तो और आपको भी चूज़ करना है, ठीक है। तो आप कैसे चूज़ करोगे, आप कंप्यूटर को बताओगे कि मैंने सीजर चूज़ करा है या पेपर चूज़ करा है या स्टोन, कैसे आप लिख कर इनपुट दोगे कि इसमें मैंने S T O N stone choose करा है, पेपर चूज़ करा है, सीजर चूज़ करा है, ठीक है।
तो स्टोन आपने दे दिया, ठीक है। तो कंप्यूटर ने जो चूज़ करा होगा वो क्या करेगा, वो दोनों मैच करके देखेगा। अगर कंप्यूटर का जो है वो सीजर हुआ तो वो हार जाएगा, अगर पेपर हुआ तो वो जीत जाएगा, और अगर स्टोन, अगर उसका भी स्टोन ही हुआ तो क्या हुआ गाइज, तो ड्रॉ हो जाएगा। क्या होएगा, ड्रॉ। तो 10 बार आपको ये क्वेश्चन, मतलब कि 10 बार आपको प्ले करना है, एक while loop चला देना 10, मतलब कि 10 बार, ठीक है। तो 10 बार वो चलेगी और हर बार जो भी कंप्यूटर अगर वो बारी जीतता है तो कंप्यूटर का स्कोर बढ़ेगा, अगर आप जीतते हो तो आपका स्कोर बढ़ेगा, ठीक है। तो ये गेम आपको बनाना है गाइज, और आपके पास टाइम है, काफ़ी टाइम है, आप बना सकते हो। क्योंकि गाइज अगर जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे ना किसी एक लैंग्वेज के, आप सीख रहे हो अगर किसी एक लैंग्वेज को, तो जब तक आप उस लैंग्वेज पे प्रैक्टिस नहीं करोगे ना जब तक बिल्कुल नहीं सीख पाओगे। ऐसे कोई ये मूवी थोड़ी आए देख के चले गए, नहीं नहीं, ऐसे नहीं सीख पाओगे। आपको अच्छे से सीखनी होगी, प्रैक्टिस ज़रूर करनी होगी, बिना प्रैक्टिस के आप नहीं सीख सकते। तो गाइज़ ये गेम बना के कमेंट कीजिए गाइज़ अपने अपने कोड को, ठीक है। और जिसका कोड सबसे अच्छा होगा गाइज़ वेरी गुड, उसको एक चॉकलेट मेरी तरफ से, खैर वो मैं दे नहीं सकता, पर बधाई कि आप अच्छे तरीके से सीख रहे हैं, ठीक है। तो गाइज़ अभी के लिए इतना ही, और जल्दी से जल्दी इस गेम को बनाइए, और इसका सॉल्यूशन भी गाइज़ जल्दी ही आने वाला है और आ जाएगा एक दो दिन के अंदर। तो गाइज़ मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye, see you in next video.